तो आज इस वीडियो के अंदर मैं अपनी one of the favorite strategy आपको देने वाला हूं, sideways market के लिए, जो मुझे सबसे बहतनी strategy लगती है, that is iron condor, अब यह iron condor, मैं कई बार discussion कर चुका हूं, पर जैसे हमने इस से पहले straddle और strangle को समझा, तो वहाँ पर एक limitation थी, पहले मैं आपको limitation दिखाता एक लाग 21,000, और हम, आज मैं Saturday को वीडियो बना रहा हूं, तो आपको दिखेगा, nifty के अंदर आप 9% लगबग कमा सकते हैं, strangle में आप 3.2% कमा सकते हैं, पर वहाँ पर भी fund requirement है, एक लाग रुपे, पर यहां पर probability of profit जादा है, so हम क्या चाते हैं, हमारी probability of profit जादा रहे, पर हमारा margin आप देखिए सीधा 47,000 हो गया है यहां पर, और हमारा 5% हम कमा सकते हैं, so weekly आप लगबग nifty से 7% कमा पाएंगे, अगर आप इस strategy को यूज करते हैं, तो, अब 7% weekly कमाना, हम यह नहीं कहरें कि हर हफते होगा, पर जब market sideways होगी, तो आप लगबग 7% कमा पाएंग तो मैं एक simple 36 lot size के अंदर बात करता हूँ, तो आप लगबग 90,000 रुपे कमा सकते हैं, आज के साब से दिखा रहा है, पर आपकी fund requirement होजएगी 17,00,000 रुपे, पर यहीं पर अगर आप strangle बनाते, 36 quantity का, तो आपका लगबग 40,00,000 रुपे लगता, so आपका fund requirement significantly down हो गया, और आप कमा भी जादा सकते हो, तो यह strategy में होता क्या है, यह strategy भी एक तरीकी की strangle ही है, पर जब आप strangle लेखते हैं, और यह देखते हैं, एक चीज़ और यहाँ पर देखेगी, यहाँ पर आपका loss unlimited नहीं है, यहाँ पर maximum आप 16% गवा सकते हैं, पर आप strangle के अंदर आप unlimited आपका loss protected होता है, आपको पहले ही पता होता है कि आपका maximum loss कितना हो सकता है, although हमें maximum loss भी नहीं देना है, ठीक है, अगर कभी ऐसा होता है, कि market बहुत तेजी से volatile हो जाते है, किसी भी एक direction में, तो उस टाइम पर हम इसकी adjustment भी समझेंगे, आने वाली videos में, अब हम iron condor को समझत अगर आपको एक basic iron condor बनाना है, आप उसे use करना चाते हो, आप simply sensible पर जाके कर सकते हो, और तो दूसरा तरीका क्या होता है, iron condors बनाने का, यह भी आपने देखा होगा, मैं आपको example option chain पर जाते हो, और आप simply जो 20 delta के आसपस का strike price होता है, यहाँ पर आप देखिए 20 के आसप पर भी आप क्या करते हो, जो 20 delta होता है, इसे आप बेज देते हो, और जो 10 delta के आसपस का strike price होता है, इसे आप खरीद लेते हो, तो इससे भी आपका iron condor बन जाता है, पर अब हम क्या करने वाले हैं, हम एक level और उपर जाएंगे, हम क्या देखते हैं, example के लिए आप expiry सेलेक क तो हम क्या देखते हैं, कि spot का price, nifty का price, almost 18,000 चल रहा है, अब अगर आपको 18,000 देखता है price, तो आप क्या करोगे, मैं एक screen recording on कर देता हूँ, so that editor आपको exactly दिखा पाएगा, आपको क्या करना होता है, so 18,000 आपको दिखा कि nifty है, अब देखिए हम एक simply 52, 52 हपते होते हैं, आ मैं आपको जस्ट पता हूँगा भी, उसके बाद आप internet पर जाके India Wix search करते हो, आप Google पर कर सकते हो, example के लिए आपको उस टेम पर 15 की India Wix दिखती है, आप उसे divide कर देते हो, जो आपके पास अभी number आया था 7.2 से, तो आपको एक weekly volatility पता लग जाती है, कि weekly volatility nifty की लगबग 2% की है, so nifty 2% बढ़ सकता है, 2% घड़ सकता है, तो अब आपने क्या किया, 18,000 plus 2% तीन सो साट पॉंट निफ्टी बढ़ सकता है, और 18,000 minus 2% तीन सो साट पॉंट गिर सकता है, तो अब आपने, अपने मन से नहीं किया कुछ भी, तो 370 पॉंट के अजब से हमारा जो difference आ रहा अगर हम इसे बेचने जाते हैं तो आप एंगे सर डेल्टा तो यहां पर 20 नहीं है, डेल्टा यहां पर 15 है, तो हम थोड़ी सी सेफटी बढ़ा रहे हैं, इसलिए हम यहां पर 15 डेल्टा वाली स्ट्राइक को बेच रहे हैं, यहां इसे सेफटी बढ़ रही है, क्योंकि हमने जो यहां पर कैलकुलेट किया कि 52% तक उपर और नीचे जा सकता है तो हम इस हिसाब से यहां पर सेल कर रहे हैं मैं इसे 36 कर देता हूं ठीक है और हमने यहां पर सेल किया 17,650 के स्ट्राइक को तो एक सिंबल कैलकुलेशन है कि हम 200 पॉंट्स के डिफरेंस में जो स्ट्राइक आ रही है जैसे 650 यहां पर है तो 450 की जो स्ट्राइक प्राइस है इसे मैं खरीद लेता हूं यहां पर बाई कर देता हूं ठीक है अब सिमिलरली 18,350 यहां पर है इसे मैं बेच देता हूं यहां पर और 200 पॉंट्स के स्ट्राइक डिफरेंस के अंदर 200 पॉंट्स यहां पर 350 म पर मैंने खरीद लिया तो अब 200 जो points के difference के अंदर मैंने purchase किया buy किया है और जो sell किया है वो आपके सामने है 650 और 350 का जो option है यह मैंने sell किया है 18-350 call side पे और 17-650 यहां पर put side पे although यहां पर delta neutral नहीं है focus हमारा island condor में यह होना चाहिए कि हमारा delta neutral है neutral रहेगा so आपको समझ आएगा यह neutral करने की importance क्या है इसे हम आगे समझेंगे all right तो अगर आपने 23 तारिक को 23rd of December को आपने iron condor बनाया होता तो यहां पर max profit 73,000 का आपका हो सकता था और max loss अगर आप देखेंगे 286,000 का आपका यहां पर loss हो सकता था so यहां पर अगर आपने यह बनाया तो आप देखते हैं कि इसमें आपका कितना पैसा बनता ठीक है अगर market इस range के अंदर रहेगी तो आप profitable रहेंगे इस range के इधर यह इधर जाएगी तो आपका loss होगा next day आप देखते हैं यहां पर मैं आपको दिखाने की कोशिश करता हूँ okay look at this आपको 21,000 रुपीज का profit हो रहा होता उसके अगले दिन आपको 38,000 का profit हो रहा होता next day you see आपको 59,000 का profit हो रहा होता 28 तारिक को और 29 तारिक को जिस दिन एक्सपारी है सुबह सुबही 71,000 का आपका profit हो चुका है max अपका profit 73,000 का होना है so मैं आपको 30-30 मिनिट आगे करके दिखाता हूँ कि 72,000 तक आप पहुच चुके है market आपकी range के अंदर ही है last expiry पे आपको याद होगा 29th की जो expiry थी जो आखरी का एक घंटा था उसमें movement आया था तो movement आया था तो आप देखेंगे movement आने के बावजूद भी आपको maximum profit आएगा क्योंकि आपके जो ये आपने लिया है जो आपकी profitable range है इससे बहार market नहीं गई ठीक है so last तक आपको 72, 73,000 का profit हो रहा है अब आप देखिए आपका profit 73,000 का है market हलकी सी move करी है ये देखिए आपका 2 बच के 50 minute की हम बात कर रहे है इसके बावजूद भी market move करी है आपको profit हो रहा है 73,260 का आखरी के 10 minute भी अगर आप पूरे ले लेंगे market आपकी range के अंदर ही close होई है आपको पूरा 73,350 का profit हुआ जो आपका max profit होना था तो iron condors strategy के अंदर क्या है आपको पहले पता होता है आपका profit कितना है आपको पहले पता होता है आपका loss कितना आपको पहले पता होता आपके break events कितने है problem बस यह होती है कि market sideways है तो आपको iron condors अच्छा profit बना के देते है अगर market sideways नहीं है trending हो जाती है तो trending market में iron condors में आपको बहुत दा profit नहीं आता यहाँ पर अभी हमने जो iron condors बनाया यह हम weekly condors की बात कर रहे हैं यह देखिए हम weekly condors की बात कर रहे हैं कि आप माल लीजे आज इसे बनाना चाहते है sensible पर आप इसे execute भी कर सकते है और आप यहाँ पर चाहिए तो strikes को change भी कर सकते है अपनी calculation के recording तो यह तो एक week की range है बट अगर आप जैसे expiry change करेंगे आप यहाँ पर अगले महीनी की expiry तक जाएंगे तो आप iron condor के अंदर देखेंगे you will get more profits आप अपनी range को definitely बड़ा कर सकते है आपको जादा profits हो सकते है पर market आपकी range के अंदर रहनी चाहिए अब यहाँ तक तो आपको concept समझ आ गया होगा कि iron condor किस तरीके से काम करते है only thing is iron condor बहुत अच्छी strategy है जब sideways रहती है market पर अगर trending होनी शुरू हो जाती है तो आप iron condor को कैसे adjust करेंगे उसके बाद आपको क्या करना है उसके बाद आपको ब्रहमास्तर करना है क्योंकि trending markets में ब्रहमास्तर से बढ़िया कुछ नहीं है पर sideways market के लिए iron condor से बढ़िया भी कुछ नहीं है यह मैं आपको अपने experience के according बता रहा हूँ जो strategies मुझे सबसे ज़्यादा देती है अब next video के लिए आप लोग prepared हो जाए क्योंकि आप हम समझेंगे कि market आपकी profitable range से जैसी बाहर जाएगी तब आपको क्या करना है how will you adjust iron condors, triangle जो आपने sideways के लिए strategies समझी है यह strategies fail होती है then what to do so उस video के लिए आपको क्या करना है इस channel को subscribe करना bell icon करना so that you won't miss that video very important आप एक series का हिस्सा है आपको option trading के ऊपर पूरी series चेहिए तो हमने free series बनाई हुई है i button पर link है end screen पर link है जाके complete सारी videos देखिए you will learn a lot and finally you can share this video to spread this knowledge I will see you in the next video till the time you go self-made and jahind अगर आप लोग stock market से पैसा कबाना सीखना चाते हैं in fact stock market में अपना career बनाना चाते हैं so 12 March 2013 date note कर लीजे 12 March Sunday का दिन है डेली के अंदर त्यागरा स्टीडियम में 6000 लोगों के साथ एक इंडिया का सबसे बड़ा stock market growth conclave होने वाला है जिसमें आपको इंडिया के finest trainers and influencers सिखाने वाले हैं stock market से आप कैसे ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं ज़्यादा profitable बन सकते हैं अगर आप इस event की ticket book करना चाते हैं तो आपको link description और comment box में मिल जाएगा इंस्टा पे देखने तो bio में मिल जाएगा and 500 लोगों के लिए giveaway भी है जिसके लिए हम कोई charge नहीं करेंगे आप से तो अगर आप giveaway में participate करना चाते हैं तो भी आपको एक Google form का link मिलेगा उसे भी भर दीजेगा and you can definitely participate in the giveaway so I will see you in the event till that time you go self-made and share this video right now